Hello everyone, welcome to food का attitude. प्याज लिया है, अदरक ली है, कैप्सिकम लिया है और टमाटर लिए हैं और इन सबको मैं बहुत ही बारीक चॉप कर रही हूँ। आप सोच रहे होंगे मैं ऐसा क्या बना रही हूँ। मैं एक ऐसा वेट लॉस ब्रेकफास्ट कह लो, डिनर कह लो बना रही हूँ, बट uh, मैं आपको गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि अगर आप ये ब्रेकफास्ट में या डिनर में, ब्रेकफास्ट छोड़ो, अगर आप इसको डिनर में लगातार 7 दिन तक ले लेते हो ना, 7 बजे के बाद मत लो, गोभी, बीन्स, गाजर और साथ में आलू, ये 4 सब्जियां और ली हैं। अब मैंने कुकर में देसी घी डाला है 2 चम्मच, जिसमें मैंने जीरा डाला है और ये जितनी चीज़ें मैंने चॉप की थी वो डाल दी हैं और बाकी की सब्जियां जैसे कि गोभी, बीन्स, आलू, गाजर, ये सब कुछ मैं इसमें डाल रही हूँ। तो मैं ये बता रही थी आपको उससे पहले, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और ये वीडियो आपके लिए बहुत बहुत बेनिफिट वाली होने वाली है। अगर आप जिम करके, दवाइयाँ खा के हर तरह से हार चुके हैं कि आपका वेट लूज़ नहीं हो रहा है, तो I am giving you assurance कि आप ये डिनर में ले लीजिए 7 दिन and you will see the magic, really you will see the magic. आपका वेट 110% एक वीक में up to 3 kg you will lose, up to 3 kg. And mind my words, I am not uh, exaggerating or something, you will definitely lose. तो अब मैंने सारी की सारी वेजिटेबल्स डाल दी हैं कुकर में और इसको हमने अच्छे से भून लेना है। अच्छा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि मैं इसमें दो ऐसे मैजिकल जो कह सकते हो आप इंग्रेडिएंट डालने वाली हूँ जिनसे कि ये dinner super super food super dinner बन जाएगा। तो आपने देखा मैंने ये सारी वेजिटेबल्स डाल ली हैं। वेजिटेबल्स को आपने बहुत ही पतला पतला काटना है, आ, बिल्कुल भी आपने मोटा नहीं काटना वेजिटेबल्स को, आ, बहुत पतला पतला काटना है सो that ये आराम से गल जाएं। अब आपने सब्जियों को अच्छे से, बहुत ही अच्छे से भून लेना है। चलिए, जब तक सब्जियां भून रही हैं हम क्या करते हैं, दलिया ले लेते हैं। अब ये हमारा फर्स्ट मैजिकल प्रोडक्ट है क्योंकि आपको पता है ये कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट होता है और हमारे लिए वेट लूज़ करने में भी बहुत हेल्प करता है और बहुत ही अच्छा एक सोर्स है एनर्जी का। तो इसको मैंने मतलब 3/4 कटोरी मैंने लिया है इसमें दलिया, और उसको बहुत अच्छे से धोकर उसको मैंने पानी में थोड़ी देर के लिए भिगो दिया था और अब मैंने वो इसमें डाल दिया है। अब हम इसको बहुत अच्छे से दोबारा से मिक्स कर लेंगे। And now comes the turn of the second magical ingredient. Any guesses?
Okay, let me tell you, ये है लेमन। अब हमें इसमें एक लेमन डालना है। लेमन को आपने इसलिए डालना है क्योंकि ना तो सिर्फ वो टेस्ट बढ़ा देता है, बल्कि इसके जो क्वालिटीज़ हैं उसको भी दोगुना कर देगा। आपका जो हम बना रहे हैं इसकी क्वालिटी को भी दोगुना कर देगा। आप जल्दी से वेट लूज़ कर पाएंगे और उसकी जो मतलब काफ़ी ज़्यादा टेस्ट को भी एनहेंस कर देता है। तो हमने नींबू डाल दिया, इसको अब हम बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छा, मैं वैसे प्रेफर नहीं करती हूँ कि खट्टा हम तब डालें जब हम पका रहे हैं इसको, नींबू वगैरह हम तब डालें, लेकिन इसके अंदर आ, मैं पहले ही डालती हूँ क्योंकि उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब मैं इसमें डाला है नमक, साथ ही में मैं इसमें डालूँगी खूब सारा हरा धनिया। अच्छा, हरा धनिया अच्छे से वॉश करके सुखा के, सुखाओ ना सुखाओ, गीला डालना है गीला डाल दो, मेरे पास कटा हुआ रहता है पहले से। गरम मसाला, दैट्स इट। तो यू कैन सी मैंने इसमें कोई भी फालतू का मसाला नहीं डाला। आप अगर मिर्च खाते हैं तो आप इसमें लाल मिर्च डाल लीजिए, हरी मिर्च डाल लीजिए। आप अगर गार्लिक खाना चाहते हैं तो आप इसमें गार्लिक डाल लीजिए, इवन इट इज़ बेनिफिशियल। अब मैंने इसके कुकर की लिड लगा दी है। मैं इसकी कुकर को दो विसल्स दिलवाने वाली हूँ। सब्जियाँ आप कोई भी अपनी पसंद की इसमें डाल सकते हैं। And that's it, this is ready, this is absolutely absolutely ready. बहुत ही बहुत टेस्टी और आ, बहुत ही ज़्यादा अच्छा। ये ना एक तरह से आपके लिए एक लेग्जेटिव का काम करेगा। जिनको कॉन्स्टिपेशन वगैरह रहती है उनके लिए भी this is a very very good dinner. आप दिन में रह सकते हैं, कोई मरीज़ है आपके घर में आप उसको खिला सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने कोई फालतू के मिर्च मसाले यूज़ नहीं किए हैं, सिर्फ एक नमक और गरम मसाला डाला है। वो भी आपकी अपनी चॉइस है, आप गरम मसाला भी डालना चाहते हैं तो डालिए, नहीं डालना चाहते तो मत डालिए, कि उसके बगैर भी बहुत बेहतरीन टेस्ट देता है। And I I assure you कि आपका वेट लूज़ 110% होगा। आप इसको ज़रूर ज़रूर बना के खाइए, ट्राई कीजिए। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। Till then, bye bye, stay blessed.